यस हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग सब अच्छे होंगे। हम लोग कर रहे थे CTET previous year paper one और पेपर टू दोनों कर रहे हैं। पेपर टू में मैं सोशल स्टडी करवा रहा हूं, आप प्लेलिस्ट पर जाकर देख लीजिएगा। वैसे मैं आई बटन में लगा देता हूं, जितने भी मैं क्लासेस लेता हूं तो किसी ना किसी का प्लेलिस्ट में आई बटन में लगा देता हूं। तो रहे थे evs का क्लासेस previous year, तो ये है हमारे पास फरवरी 2015 का evs का पेपर और बुकलेट नंबर जो मेरे पास है वो है सी, जिनके भी पास होगा वो उसे मिला लेंगे, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जितने भी लिंक होते हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूं, तो आप वहां पर जाकर के ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। फेसबुक में, Instagram में, व्हाट्सएप पर, Telegram में, हर चीज़ का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं, तो आप वहां से जाकर के देख लीजिएगा। तो आज का सेशन मैं स्टार्ट करता हूं समय को ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए। तो हमने पहले पार्ट में पंद्रह क्वेश्चन कर लिया था, मैं पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन करवा रहा हूँ, जानबूझ के करवा रहा हूँ क्योंकि बीच बीच में टर्म्स को एक्सप्लेन करना होता है और तीस क्वेश्चन इकट्ठे करने में समय बहुत लग जा रहा था, इसलिए पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन करना ही बेटर समझा। और कुछ लोगों ने भी मुझे यही सजेस्ट किया था कि सर छोटे क्वेश्चन ही बनाइए कम टाइम में, ताकि देख भी सके हम लोग, ठीक है। तो 75 तक हमने कर लिया था, तो आज से 76 से स्टार्ट करूंगा मैं। तो चलिए मैं kush कुमार स्वागत करता हूं आप लोगों का आप ही के इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है IQ ADDA। फिर से मैं रिमेंबर करवा देता हूं आप लोगों को, यदि आप चैनल पर नए हैं और वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन दबाएगा ताकि जब भी मैं क्लासेस लूँ तो आपको नोटिफिकेशन चला जाए। और फटाक सन्ना तेजी से जल्दी से जल्दी शेयर जरूर कर दीजिए अभी के अभी इसे, ताकि मैं जो भी मेहनत कर रहा हूँ उन लोगों तक पहुंच सके, ये मेहनत का जो एक फल होता है उन लोगों तक मिल सके जिन्हें आज ये खास जरूरत है। पीक टाइम है एग्जाम का और महज बचा हुआ है दस बारह दिन, और बीच में रेलवे वगैरह का भी एग्जाम है, कुछ लोगों का एग्जाम होगा रेलवे का, लगभग सभी ने भरा था तो उनका भी एग्जाम होगा, तो उधर भी वो लोग डिस्टर्ब हो रहे होंगे। तो लास्ट का जो सेशन बचता है, पीक टाइम बचता है, उसमें यूटिलाइज कर सके वो लोग। और ये वीडियो कटे ना, वो भी मैं एक बार ही बस देख लूँ, बाकी सब ठीक है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन क्या है, सीटेट फरवरी 2050 evs पार्ट टू, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन कहता है यहाँ पर, प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों को मानचित्र शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त प्रतीत होती है? मतलब प्राथमिक स्तर है, evs से सबसे पहले प्राइमरी लेवल पर है, ठीक है। अब यहाँ पर बात किया जा रहा है यदि बच्चों को मानचित्र का शिक्षण करवाना है, ठीक है, उसके बाद मैप के बारे में उसे पढ़ाना है हम लोगों को, ठीक है, उसका एक तो उसका एक अच्छा स्ट्रेटेजी क्या होगा हमारा, है ना। चार ऑप्शन है, सबसे उपयुक्त हमें बताना है, ठीक है। तो पहला कह रहा है यहाँ पर शिक्षार्थियों को निर्देश देना कि वे घर से भारत का मानचित्र लेकर आए। दूसरा कह रहा है विद्यार्थियों को एटलस दिखाना और विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने के लिए कहना। तीसरा कहता है यहाँ पर शिक्षार्थियों की सहायता करना कि वे अपने ही संकेतों का उपयोग करते हुए अपने निकटतम परिवेश का मानचित्र बनाएं तथा वस्तुओं की सापेक्ष सापेक्ष स्थिति और दिशा पर ध्यान केंद्रित करे। और अंतिम कहता है अध्यापक द्वारा श्याम पट पर मानचित्र बनवा बनाना तथा शिक्षार्थियों को विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने को कहना। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। मैं आंसर बता देता हूं, बट आप वीडियो पॉज करके इसे आंसर देने का कोशिश करेगा और चेक करेगा आउट ऑफ 15 कितने सही होते हैं आप लोगों का, ठीक है। और जितने भी होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखिए इसका आंसर बेस्ट हमें ऑप्शन की ओर चलना है, तो बेस्ट हमारा जा रहा है ऑप्शन नंबर तीन। इसमें क्या कर रहा है देखिए, कह रहा है कि बच्चों से यह कह जा, कहा जा रहा है कि आप अपने निकटतम परिवेश को पहचानते हैं, है ना। कोई तरीका होता है ना, बच्चों लोग अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखेंगे, सर मैं ऐसे पहचानता हूं वैसे पहचानता हूं। दूसरा कह रहा है कि वो उन मानचित्रों के साथ वस्तुओं को सापेक्ष स्थिति और दिशा सब कुछ वो ध्यान केंद्रित करवाएगा। वो यहाँ पर तिरछा टेक्स्ट है ना, तो मैं सीधा ड्रॉ करता हूँ ना तो उसके ऊपर ओवरलैप हो जा रहा है, पेपर तिरछा यहाँ पर स्क्रीन पर है ना। चलिए पीडीएफ ऐसे ही डाला गया है तो क्या करूँ, बात समझ में आ गई। तो वो अपने दिशा निर्देश को बच्चों बच्चे समझ पाएंगे, उसको अपने व्यवहार में ला पाएंगे। तो सबसे बेटर क्या होता है, करके सीखना। तो बच्चे खुद से ये काम करेंगे तो बेटर होगा, आंसर हमारा अच्छा होगा। तो ऑप्शन नंबर थ्री जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 77 क्या कहता है, यहाँ लिखा हुआ है प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पहलू सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए। पर्यावरण हमें पढ़ाना है प्राथमिक स्तर पर, तो सबसे अच्छा मतलब उसका पहलू कौन सा है, है ना। एक हम लोग क्या बोलेंगे उसे, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। मैं वही वर्ड ही खोज रहा था, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। चार ऑप्शन है। पहला कह रहा है आकलन में सफलता प्राप्त करना, दूसरा कह रहा है विज्ञापन की आधारभूत संकल्पनाओं को समझना, तीसरा कह रहा है सीखने वालों की सीखने वालों को प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण से जोड़ना, चौथा कह रहा है क्रियाकलाप संचालित करना तथा कौशलों का विकास करना। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। 77 देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्यों, देखिए यहां भी क्या कर रहा है, वो सामाजिक परिवेश को खुद को जोड़ पाएगा, है ना, अपने आप को उसके साथ संबंध बना पाएगा और जो भी हमारा टॉपिक।
एकदम मतलब एक एक माहौल क्रिएट होगा उस जगह पर। वो बैठे बैठे बेंच में बैठे बैठे वो सोचेगा कि मैं वहां पर हूं तो क्या होगा कंडीशन, मैं कैसे कदम उठाऊंगा, है ना। तो खुद से वो जोड़ेगा, सामाजिक सांस्कृतिक सो, सोसाइटी को जोड़ेगा। सोसाइटी के अंदर भौगोलिक परिस्थिति आती है, पार्क होते हैं, जंगल होते हैं, खेल के मैदान होते हैं, स्कूल होते हैं, आस पड़ोस होते हैं, संस्कृति होती है, भाषा होती है, कल्चर होते हैं, पहनावा होता है, खान पान होता है, सबसे वो जोड़ पाएगा उस चीज़ को। क्लियर है? आगे चलते हैं, हमें बेस्ट देखना है, इसलिए मैं बेस्ट के लिए, ओहो यहाँ भी पेपर कटा हुआ है, अब क्या बोलूँ, ऐसा ही मुझे मिला है गूगल में तो क्या करूँ, खैर इसलिए मैंने बोला था किसी को, सभी से आप लोगों से बोल रहा हूँ, फिर से बोल रहा हूँ, 2011 का, 2015 का, ये सब पेपर कहीं आपके पास अच्छा पेपर है, आप मुझे पीडीएफ में या फिर क्लिक करके ग्रुप में डाल दीजिए, आप लिंक मैं दे ही देता हूँ, तो उसमें शेयर करिए, नहीं होता मुझे पर्सनली शेयर कर दीजिए ताकि मैं भी पीडीएफ बना करके दोबारा इस पर आप लोगों को शेयर कर दूँ ढंग से, है ना। ये कटा हुआ, खैर देखते हैं क्या कहता है। 78 क्या कहता है, कह रहा है यहां पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रिया प्रक्रिया आधारित कौशलों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए जो पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभवों के केंद्र बिंदु है। मतलब यहां पर कह रहा है कौन सा कौशल को हम बढ़ावा देंगे जिस पर जिस पर प्रत्यक्ष अनुभव, मतलब डायरेक्ट एकदम उसके साथ आ, क्या बोलते हैं मूर्त रूप से, है ना। मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट हमारा एप्पल है ना, एक बच्चों को क्या करते हैं कार्टून सा खिलौना वाला एप्पल दिखा के बोलते हैं ये एप्पल है, ऐसा एप्पल होता है ना। हम मैं एप्पल का हमेशा एग्जांपल लेता हूँ, कॉमन एग्जांपल, तो उसको केंद्र में हमको रख के बताना है तो कौन सा स्ट्रेटेजी बेहतर होगा। अच्छा कौशल चौथा कह रहा है पूर्वानुमान लगाना, जल्दी से बताइए क्या होगा। देखिए इसका ऑप्शन जाएगा ऑप्शन नंबर एक, निर्धारण। अब अब एक बात आप थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, ठीक है। यहाँ पर इंक्वायरी बेस्ड कर रहा है यहाँ पर काम, तो क्या करेगा, सबसे पहले तो ऑब्जर्व करेगा ही और प्रिडिक्टिंग भी करेगा वो बच्चा, क्योंकि इंक्वायरी कर रहा है वो कुछ ना कुछ तो दिमाग लगाएगा। दो ऑप्शन तो कैंसिल हो गया, तीसरा क्या जा रहा है, तीसरा निष्कर्ष निकाले, वो वो सडनली निष्कर्ष कैसे निकाल पाएगा, है ना। लेकिन यहाँ पर डिटर्मिनेशन जो है, निर्धारण है, बच्चे वो नहीं करते हैं, ठीक है। इसका आंसर होगा नहीं में पूछा है तो बात बाकी सारे ठीक है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, बट नहीं में कारण, नहीं होने के कारण निर्धारण सही जा रहा है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 79 क्या कहता है, यहां पर कह रहा है मिजोरम में की जाने वाली झूम खेती के विषय में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन करना। हमें झूम खेती के बारे में अध्ययन करना है, ठीक है। तो पहला कह रहा है यहाँ पर, और इनमें से सही कथन हमें उठाना है, कौन सा सही है, ठीक है। तो पहला कह रहा है एक फसल को काटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्षों तक खुला छोड़ देते हैं, सही बात है। दूसरा कह रहा है इस भूमि पर उगने वाले बांस या खरपतवार को काट कर जला दिया जाता है, यहाँ पर को होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है, को जला दिया जाना चाहिए, ये भी सही है। फिर तीसरा कह रहा है, दो हमारा सही हो गया है, ठीक है। तीसरा कह रहा है बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है, गहरी ठीक है, चलते हैं। फोर्थ कह रहा है एक से एक ही खेत में तीन चार विभिन्न प्रकार के फसल कीटनाशकों का उपयोग भी किया जाता है। जल्दी से इसका ऑप्शन देख करके, मतलब सेंटेंस वाक्य देख करके ऑप्शन लगाने का कोशिश करिए कौन सा सही होगा इसमें। 79 में झूम खेती के बारे में देखिए, सबसे पहले एक और दो एकदम 100% सही है, लेकिन सी में यहाँ पर बोला है गहरी जुताई, तो गहरी जुताई नहीं करते हैं, एकदम डीप हम उसे नहीं कोड़ते हैं, ठीक है। वो ऊपर का जो होता है ना, जिसको जला दिया जाता है, आप लोगों को पता होगा इसके बारे में, उसके खेत को जला दिया जाता है, जला के बाद जो उसका राख होता है वो क्या होता है, उसका एक खाद बन जाता है। उसके बाद क्या करता है, उसको थोड़ा थोड़ा सा जोत दिया जाता है, तो गहरी जुताई नहीं होता है। तो ये गहरी वर्ड के कारण ये गलत हो गया हमारा, क्लियर है। ई भी हमारा नहीं होगा, क्लियर। तो जहां पर सबसे पहले ई है तो उसे कैंसिल करेंगे हम लोग, कीटनाशक के लिए हम कभी मोटिवेट नहीं करते हैं, ठीक है। सी जहां पर होगा उसे भी कैंसिल, सी तो ऑप्शन में दिया ही नहीं है कहीं और, ठीक है। अब बच गया हमारे पास ए बी। अच्छा डी को देखना है, तीन बार डी भी नहीं होगा, तीन चार क्या है, ए और बी जहीं जहां पर भी होगा वो सही होगा, ऑप्शन नंबर दो सही जा रहा है। देखिए बहुत सारे टर्म होते हैं इसके, ध्यान से हमें देखना पड़ता है। अस्सी क्या कर रहा है क्वेश्चन नंबर, कहता है राधा विभिन्न प्रकार के यात्रा टिकटों का उपयोग कर करती है, यहाँ करती होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि राधा यहाँ पर स्त्रीलिंग है। ऐसे टिकटों के उपयोग से निम्नलिखित में से किस संकल्पना पर, यहाँ पर किस होगा, ठीक है, किस संकल्पना पर प्रभावपूर्ण ढंग से चर्चा की जा सकती है। मतलब राधा ना टिकटों के बारे में चर्चा करती है और उससे उससे संबंध जोड़ करके कुछ वाक्य बोलती है, ठीक है। उनमें से हमें सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुनना है। वो क्या बोली है इस पर हम लोग ध्यान देते हैं। पहला कहता है यहाँ पर अलग अलग साधनों से यात्रा करने पर यात्रा में लागत भी लगेगा, ट्रेन से करेंगे तो अलग लगेगा, ये सही बात है। दूसरा कह रहा है यात्रा की लागत उस वाहन द्वारा प्रयुक्त ईंधन पर यहाँ पर, पर होना चाहिए, ईंधन पर निर्भर करती, ये भी सही बात है, कहीं ना कहीं ईंधन पर निर्भर करता है। तीसरा कह रहा है सार्वजनिक परिवहन से एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए हमें टिकट हमें टिकट चाहिए, सही बात है, एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए टिकट है। और फोर्थ कह रहा आरक्षण प्रक्रिया की समझ। देखिए हर जगह आरक्षण नहीं होता। अब बस में हम यदि बैठेंगे, हमें दिल्ली से, मैं अभी मान लीजिए गुड़गांव खड़ा हूं वहां पर, ठीक है, गुड़गांव में उसे क्या बोलूंगा मैं, इफ्को चौक पर मान लीजिए मैं भी खड़ा हूं गुड़गांव में, इफ्को चौक, ठीक है, आप लोगों को पता होगा जो वीडियो देख रहे होंगे, गुड़गांव में इफ्को चौक है। अभी मैं पिछले पंद्रह बीस दिन पहले वहीं पर बहुत देर इंतजार भी किया था बस का। अब वहां से जयपुर के लिए बस जाती है, तो क्या वहां आरक्षण रहता है क्या? नहीं, वैसा कुछ फिक्स नहीं रहता आरक्षण के लिए। तो आरक्षण का ऑप्शन हर जगह नहीं होता, ट्रेन में चलते हैं, ठीक है। तो डी कैंसिल, तो डी जहां पर भी होगा उसे हम सबसे पहले कैंसिल करेंगे, डी जहां पर भी होगा। अब हमारे पास बचा ए और सी और बी और सी। अब ए तो एकदम सही है, ठीक है, साधन की यात्रा भिन्न होता है, तो ए के साथ हम सी के साथ भी चलेंगे।
तो इसका मतलब बी भी कहीं ना कहीं कैंसिल हो रहा है, क्योंकि वाहन प्रयुक्त, ठीक है, ईंधन आज के समय में ईंधन मैटर नहीं कर रहा उतना, क्योंकि लोग इलेक्ट्रिक वाहन भी आ रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा बेस्ट जा रहा है कौन सा, ए और सी के साथ हम चलेंगे। क्लियर है? देखिए इसी तरह एलिमिनेट करिए तो आंसर मिलेगा आपको। वीडियो बड़ा बनेगा तो उसका टेंशन मत लीजिएगा, डिटेल समझ रहे हैं हम लोग, एक्सप्लेन कर रहे हैं हम लोग इसको। चलिए आगे कहता है इक्यासी, यदि हम पक्षियों का अवलोकन करते हैं तो हम यह पाते हैं कि उनकी अधि पक्षियां गर्दन ज्यादा हिलाते हैं, उसका कारण पूछ रहा है। पहला कह रहा है इनके कान ढके होते हैं और वे उड़ और वे उड़ सकते हैं। कान ढके रहना और उड़ने इसका क्या मैटर है भाई, कौन सा रिलेशन है, बेवकूफों जैसा। दूसरा कह रहा है पक्षियों के दो नेत्र आंख होते हैं, भाई ये तो कॉमन सी बात है, ये भी कैंसिल। तीसरा कह रहा है उनके नेत्र दो विभिन्न वस्तुओं को एक ही समय पर फोकस कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमें गर्दन मुड़ाने से बात कर रहा है तो ये भी हमारा कैंसिल होगा, लेकिन ऑप्शन सही है, प्रश्न के आधार पर यह गलत है, याद रखिएगा। अब फोर्थ बच गया इकलौता, कह रहा है अधिकांश पक्षियों के नेत्र स्थिर होते हैं और घूम नहीं सकते, यही रीजन है उन्हें अपनी गर्दन घुमाना पड़ता है। आगे चलते हैं, क्लियर है। एटी टू क्या कह रहा है, कह रहा है रीना आम पसंद करती है, वह इन्हें जाड़े के लिए संरक्षित करना चाहती है, निम्नलिखित में से कौन सा तरीका संरक्षण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। अब वो आम को सेव करना चाहती है, सेफ बचा के रखना चाहती है, कब, ठंडो ठंड के मौसम के लिए। अब तो गर्मी के समय में आम होता है, तो क्या वो कर सकती है, जूस तैयार करना और वायुरोधक डिब्बे में संरक्षित करना। आगे कहता है प्लास्टिक के थैले में रखना। दूसरा कहता है रेफ्रिजरेटर में संचित करना। और आगे कह रहा है अचार और आम पापड़ बनाना। किस तरीके से वो आम को बचा सकती है यदि उसको आम पसंद है तो। देखिए सबसे बेस्ट हमें खोजना है तो अचार होगा बेटर ऑप्शन, क्योंकि टिकाऊ होता है। अब फ्रिज में कितना समय हम लोग इसको बचा के रख सकते हैं, आप खुद दिमाग लगा के बताइए, हम लोग फ्रिज में कितना समय इसे बचा सकते हैं ना। तो बेटर ऑप्शन हमारा ये अचार जा रहा है। प्लास्टिक में भी हम नहीं रखेंगे, रेफ्रिजरेटर में हम इसे नहीं रखेंगे। और बता रहा है जूस के लिए वो निम्नलिखित में से वह कौन सा जानवर मतलब जंतु है जिनके अग्रदांत हमेशा बढ़ते रहते हैं? चूहा और गिलहरी, याद रखिएगा, ठीक है। तो सबसे बेटर गिलहरी होता है। ऑप्शन देखिए, सीधा मार कर आगे बढ़ना है हमें, आ, लंबा होते कुतरने के लिए। हाँ ठीक है, मैंने क्वेश्चन पढ़े, आप देख लीजिएगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं। 84 क्या कहता है, कोई किसान उर्वरक और कीटनाशकों का अधिक उपयोग करके अपने खेतों में बार बार धान की फसल उगा रहा है। यदि कोई अपने जमीन पर बार बार कीटनाशक का प्रयोग करता है तो उससे क्या होता है, ये सवाल पूछा। ऐसा करने से उसके खेत की मृदा क्या होगी?
जुताई के लिए उपयुक्त बन जाएगी, दूसरा कह रहा है बंजर हो जाएगी, तीसरा कह रहा है अन्य फसलों के लिए भी उपजाऊ बन जाएगी, फोर्थ कह रहा है केवल धान की फसलों के लिए ही उपजाऊ हो रहेगी। जल्दी से इसका आंसर बताइए क्या होगा। और वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। अगर रिक्वेस्ट है तो जो बताइए वॉइस कैसा है, प्रश्न कैसा लगा, कोई डाउट है तो कमेंट में जरूर बताइएगा मुझे, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, बंजर हो जाता है। हद से ज़्यादा हम कीटनाशक का प्रयोग करते हैं तो मृदा की जो मतलब फर्टिलिटी है ना वो कम हो जाता है धीरे धीरे, ठीक है। आगे चलते हैं। एट्टी फाइव, केरल के निकटतम निकटवर्ती राज्य, एक चीज याद रखिएगा, मैप ध्यान करके जाइएगा, मैप से सवाल आता है, ठीक है। तो कौन है भाई केरल का पड़ोसी राज्य? पहला कह रहा है कर्नाटक महाराष्ट्र, दूसरा कह रहा है आंध्र प्रदेश कर्नाटक, तीसरा कह रहा है कर्नाटक तमिलनाडु, चौथा कह रहा है तमिलनाडु आंध्र प्रदेश। जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा इसका आंसर। लड्डू सा सवाल है भाई, कर्नाटक और तमिलनाडु केरल का पड़ोसी राज्य है, ठीक है। इस पर क्या समझाना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। क्या रहा है, निम्नलिखित मछली खाना पसंद करते हैं? गोवा होगा, जम्मू कश्मीर होगा, बिहार या मिजोरम? जल्दी से बताइए इसका आंसर। कौन ऐसा राज्य है जहां पर नारियल के तेल में समुद्री मछली को फ्राई करके खाना पसंद करेंगे? मुंह में पानी आ गया है ना। चलिए क्या होगा? गोवा, ठीक है। जम्मू कश्मीर और बिहार में तो सरसों का तेल चलता है और मिजोरम में भी सरसों का ही तेल लगभग चलता है, ठीक है। आगे चलते हैं। गोवा खास होगा, समुद्री तट पर है गोवा, क्लियर है। ओहो फिर देखो ये गजब का है यार, चलो देखते हैं, कोई बात नहीं। आगे कह रहा है, कह रहा है रेगिस्तानी ओक के बारे में हमें बताना है कथन और सही कथन हमें इसे उठाना है, ठीक है। पहला कह रहा है रेगिस्तानी ओक एक वृक्ष है जिसकी ऊंचाई हमारी कक्षा के कमरे के लगभग बराबर अर्थात लगभग चार मीटर होती है, वृक्ष की ऊंचाई, ठीक है। आगे कह रहा है इस वृक्ष की जड़ें नीचे वृक्ष की ऊंचाई की लगभग तीस गुनी गहराई तक जमीन के भीतर जाती है जब तक कि पानी तक ना पहुंच जाए। तीसरा कह रहा है इस वृक्ष के तने में पानी एकत्रित होता है। और फोर्थ कह रहा है यह वृक्ष अबू धाबी में पाया जाता है। तो सबसे पहली बात है ऑप्शन नंबर डी नहीं होगा, ये अबू धाबी में नहीं पाया जाता है, क्लियर है, ओक ट्री। चलिए अब ऑप्शन दो मैंने छोड़ दिया, अब बताइए कौन कौन सही होगा रेगिस्तानी ओक के बारे में, जल्दी से बताइए। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, ए बी सी तीनों सही है, ठीक है। रेगिस्तानी ओक पेड़ ऐसा ही होता है, जब तक उसकी तने, जब तक उसकी जड़ों को पानी नहीं मिलता तब तक।
उसी तने से उसका पानी भी वो लोग पीते हैं, ग्रहण करते हैं। क्लियर है? आगे चलते हैं। 88 क्या कह रहा है? 88 कहता है कोई व्यक्ति, ये क्या लिखा हुआ है, अच्छा रुकिए, कोई व्यक्ति दो एक मतलब दो जनवरी 2015 को मडगांव से नागर नगर कोइल जाने के लिए रेलगाड़ी में बैठा। रेलगाड़ी सात बजकर पैंतालीस सात बजकर पैंतालीस मिनट में मडगांव से चली। अगले दिन अर्थात तीन एक पंद्रह को चार बजकर पैंतालीस मिनट में वो पहुंची है। ठीक है, देखिए कैलकुलेशन का इसे आप कर लीजिएगा। ठीक है, टाइम लगेगा, इसे पढ़ के आप सॉल्यूशन कर लीजिएगा। अब मैं बताता हूँ, हिंट देता हूँ करना क्या होता है। मान लीजिए यहाँ से चला गाड़ी, यहाँ पर पहुंचा है गाड़ी, ठीक है, डेट आप चेक कर लीजिएगा। मान लीजिए यहाँ चला है दो को और पहुंचा यहाँ पर तीन को, मतलब चौबीस घंटा का फ़र्क है। ठीक है, चार आता तो चौबीस घंटे एक्स्ट्रा प्लस कर लेते हैं हम लोग। अब हमें टाइम मैनेज कर लेना है और हमें बताना है, डिस्टेंस हमें दे दिया गया है, टाइम हमें देख लेना है कितने घंटे गाड़ी चली है, डिस्टेंस दे दिया गया है, हमें स्पीड बताना है, स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। क्लियर है, मैंने यहाँ तक आपको बता दिया, आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे चलते हैं, आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन कह रहा है, नई दिल्ली में रहने वाला एक कोई व्यक्ति पहले भोपाल, मध्य प्रदेश और फिर रांची का भ्रमण करने, क्या है यहाँ पर, ठीक है, भ्रमण करता है या करना चाहता है, करना चाहता है, ठीक है, उसकी यात्रा की दिशा होगी पहले, अच्छा पहले क्या जाएगा, तो कोई दिल्ली में रह रहा है, मान लो यहाँ पर मैं दिल्ली में रह रहा हूँ अभी, ठीक है, वैसे नोएडा वो, अब भोपाल से वो रांची की ओर है, तो भोपाल यदि यहाँ पर मध्य प्रदेश है तो झारखंड उसका इस तरफ है, तो वो इस तरफ जाएगा। तो सबसे पहले वो किधर गया, दक्षिण, फिर किधर गया, वो पूर्व की ओर गया। क्लियर है, तो इसका आंसर क्या होगा, दक्षिण और पूर्व, ऑप्शन नंबर टू। क्लियर है, चलिए आगे चलते हैं। आज, आज का आखिरी सवाल क्या कहता है देखते हैं। कह रहा है यहाँ पर नीचे नीचे दिए गए सभी जानवरों में निम्नलिखित में कौन सी विशेषता पाई जाती है। मतलब कुछ जानवर दिए हुए हैं, जानवर तो नहीं है ये लोग, ठीक है, अब इसकी विशेषता हमें बताना है, ठीक है। छिपकली, गौरैया, कछुआ और सांप, क्या है भाई ये सारे जहरीले हैं, तो गौरैया जहरीले नहीं होते हैं, ये तो कैंसिल हो गया। दूसरा कह रहा है ये भूमि और जल दोनों में रहते हैं, गौरैया भाई नहीं रहता, छिपकली भी पानी में नहीं रहना पसंद करता है, ठीक है, तो ये भी कैंसिल हो गया। तीसरा कह रहा है हमारे कि उनके शरीर उनके शरीर शल्क से ढके होते हैं, ये भी नहीं है भाई। और फोर्थ अंडे देते हैं, हाँ ये सही है, ये चारों अंडे देते हैं। क्लियर है, चलिए आज इतना ही था, वीडियो खत्म होता है, <laughs> ठीक है। कल फिर मैं लेके आऊंगा evs का अगला पार्ट, 2015 आई थिंक फिनिश कर दिया मैंने, है ना, तो 2016 का मैं करवाऊंगा, 17 में एग्जाम नहीं हुआ था, 18 19, ठीक है। तो 2016 का मैं स्टार्ट करूंगा evs. तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा, और चैनल पर सच में नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, यदि आप पुराने हैं सब्सक्राइब करना ना नहीं किए हैं तो भूल गए हैं तो सब्सक्राइब अभी के अभी कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ऑन कर लीजिए, ठीक है। Thank you very much. घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, बड़ों से आशीर्वाद लेते रहिए, छोटों को प्यार देते रहिएगा और प्लीज़ शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। आप लोगों के लिए मैं मेहनत कर रहा हूँ।